दोस्तों, नमस्कार। आज का मेरा विषय है रंगीला राजस्थान, अर्थात राजस्थान के लोक नृत्य। लोक नृत्य सहृदय, सरल स्वभाव के ग्रामीण स्तरों पर किया जाने वाला, ग्रामीण अंचल के लोगों के द्वारा किया जाने वाला नृत्य, इसको हम लोक नृत्य की श्रेणी में लेते हैं। और रंगीला राजस्थान इसलिए कि राजस्थान की धरती पर क्षेत्र क्षेत्र के हिसाब से अलग अलग क्षेत्रों के हिसाब से अलग अलग नृत्य हैं और नृत्य ऐसे जो विश्व धरोहर सूची में शामिल हैं। तो आइए चलते हैं राजस्थान के लोक नृत्य की तरफ। गैर नृत्य, यह गोल घेरे में किया जाने वाला नृत्य है और इस नृत्य को करने वाले कलाकारों को गैरिया कहते हैं। यह नृत्य जो है वह मेवाड़ और बाड़मेर में होता है। घूमर नृत्य, घूमर नृत्य जो है, इस नृत्य का नाम सुनते ही आपके दिमाग में फिल्म पद्मावत आ गई होगी। पद्मावत फिल्म में जो हीरोइन थी वह इस नृत्य को करना चाह करने के लिए बड़ा ही विरोध हुआ था और इस पर बड़ी आपत्तियाँ आई थीं, जिसके कारण इस पद्मावत फिल्म का नाम भी बदला गया। तो यह राजस्थान का राज नृत्य है और यह राजस्थान की महिलाओं द्वारा किया जाता है। पहले यह नृत्य जो था वो भीलों का नृत्य हुआ करता था, लेकिन इसकी लोकप्रियता, इसका जो पहनावा देखकर बाद में यह नृत्य जो था वो रजवाड़ी नृत्य बन गया। जैसा आपने देखा कि फिल्म पद्मावत में घूमर नृत्य किया गया, उसका बहुत राजपूतों ने ज़बरदस्त विरोध किया था। तो ये वही घूमर नृत्य है। राजस्थानी रजवाड़ी महिलाओं के द्वारा किया जाने वाला ये नृत्य है। तेरह ताली नृत्य, यह नृत्य पाली, नागौर, जैसलमेर में होता है और यह नृत्य जो है राजस्थान की कामड़ जाति की महिलाएँ करती हैं। राजस्थान में जो कामड़ जाति है उनकी महिलाओं द्वारा तेरह ताली नृत्य किया जाता है। इसका ही वाद्य यंत्र मंजीरा होता है और इसकी सबसे बड़ी विशेषता होती है कि नौ मंजीरे दाएँ पैर में और दो हाथ की कोहनी के ऊपर होते हैं और एक एक हाथ में होता है। इसके बाद यह नृत्य किया जाता है। इस नृत्य के प्रमुख कलाकार मांगी बाई और लक्ष्मण दास हैं। कच्छी घोड़ी नृत्य, यह कच्छी घोड़ी नृत्य जो है ये आपने भी देखा होगा। यह शेखावाटी, कुचामन, परबतसर और डिंडवाना क्षेत्रों में होता है। यह नृत्य विवाह के अवसर पर किया जाता है। इस नृत्य को करने वाली जो जातियाँ हैं वह कुम्हार, ढोली, सरगड़े और भाभी जातियों के लोग इस नृत्य को करते हैं तथा लश्करिया, रंगमरिया, रसला नामक गीतों को गाते हुए कच्छी घोड़ी नृत्य करते हैं।
लुम्बर नृत्य, यह नृत्य जो है जालौर क्षेत्र में किया जाता है। लूम्बर नृत्य जालौर क्षेत्र में किया जाता है और यह नृत्य जो है होली के अवसर पर किया जाता है। लूम्बर नृत्य कब किया जाता है? होली के अवसर पर किया जाता है और यह महिलाओं द्वारा होता है। लूम्बर नृत्य को महिलाएँ करती हैं, होली के अवसर पर होता है और यह जालौर जिले में किया जाता है। जालौर का जो क्षेत्र है वहाँ पर ही लूम्बर नृत्य होता है। कालबेलिया नृत्य, कालबेलिया नृत्य दोस्तों ये विश्व धरोहर सूची में शामिल नृत्य है। ये कालबेलिया जो जाति है, जो सपेरे की जाति होती है, ये वह जाति है जो सब सांपों को पकड़ती है, ये उनके द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। तो कालबेलिया नृत्य ये विश्व धरोहर सूची में शामिल है। तो वह कौन सा नृत्य, अगर क्वेश्चन आता है वह कौन सा नृत्य है जो विश्व धरोहर सूची में शामिल है, तो कालबेलिया नृत्य। कालबेलिया नृत्य कालबेलिया जाति द्वारा किया जाता है। कालबेलिया नृत्य की में संकरिया नृत्य, पणिहारी नृत्य, बागड़िया नृत्य, इंगोली नृत्य आदि प्रमुख आते हैं। 2011 में विश्व धरोहर सूची में कालबेलिया नृत्य को शामिल किया गया था। गुलाबो जो है इस नृत्य की अंतर्राष्ट्रीय कलाकार है, जिसको हमारे देश के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने भी सम्मानित किया था। चरी नृत्य, चरी नृत्य जो है ये राजस्थान की गुर्जर जाति की महिलाओं के द्वारा किया जाता है। चरी नृत्य किसके द्वारा किया जाता है? राजस्थान की गुर्जर महिलाओं द्वारा किया जाता है। इस ये जो नृत्य है, इस नृत्य में सिर पर चरी रखते हैं। चरी से मतलब है पीतल का कलश, एक कलश के ऊपर दूसरा, दूसरे के ऊपर तीसरा, तीसरे के ऊपर चौथा, चौथे के ऊपर पांचवा, ऐसे करके सर सिर के ऊपर कलश रख के ये नृत्य किया जाता है। और ये किशनगढ़ की जो इस नृत्य की प्रमुख कलाकार हैं वह किशनगढ़ की फलकूबाई जो है वो प्रमुख कलाकार हैं। तो चरी नृत्य किसके द्वारा किया जाता है? गुर्जर महिलाओं के द्वारा किया जाता है। पीतल का कलश किस नृत्य में काम आता है? तो चरी नृत्य में काम आता है। फलकूबाई किस नृत्य की कलाकार हैं? तो चरी नृत्य की कलाकार हैं। बिंदौरी नृत्य, बिंदौरी नृत्य जो है यह राजस्थान के हाड़ौती क्षेत्र के झालावाड़ जिले में होता है और यह नृत्य जो है वह होली के अवसर पर, विवाह के शुभ अवसर पर किया जाता है। यह जो नृत्य है यह होली के अवसर पर और विवाह के अवसर पर होता है और ये हाड़ौती का नृत्य है, हाड़ौती के झालावाड़ जिले का नृत्य है। गीदड़ नृत्य, गीदड़ नृत्य जो है दोस्तों ये शेखावाटी क्षेत्र का प्रमुख नृत्य माना जाता है और ये शेखावाटी क्षेत्र का प्रमुख नृत्य कौन सा है? गीदड़ नृत्य है। ये होली के अवसर पर होता है और यह पुरुषों के द्वारा किया जाता है। तो पुरुषों के द्वारा किया जाने वाला होली के अवसर पर शेखावाटी क्षेत्र में कौन सा नृत्य है? तो गीदड़ नृत्य है। गुडला नृत्य, गुडला नृत्य ये जोधपुर में होता है।
और यह नृत्य भी होली के अवसर पर ही आयोजित किया जाता है। इस नृत्य की सबसे बड़ी विशेषता क्या होती है कि जो मटके होते हैं उसमें छिद्रित मटके होते हैं, उनमें छेद होते हैं। उन मटकों में, छिद्रित मटकों में दीपक, जलते हुए दीपक रखे जाते हैं और उसको रख कर जोधपुर की जो बालिकाएँ होती हैं, बालिकाएँ जो बालिकाओं के द्वारा किया जाने वाला नृत्य है, ये बालिकाओं के द्वारा गोलाकार पथ, गोलाकार एक वृत्ताकार जो पथ होता है, वृत्ताकार घेरा होता है, उसमें यह नृत्य किया जाता है। तो बालिकाओं के द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? घुड़ला नृत्य है। छिद्रित मटके जो होते हैं उनमें दीपक रख के कौन सा नृत्य किया जाता है? घुड़ला नृत्य किया जाता है। घुड़ला नृत्य कहाँ का नृत्य है? तो जोधपुर का नृत्य है। लांगुरिया नृत्य है। लांगुरिया नृत्य जो है ये करौली ज़िले का नृत्य है। करौली ज़िले में करौली का जो मेला लगता है उस पर यह नृत्य किया जाता है, उस अवसर पर यह नृत्य किया जाता है। करौली के संदर्भ में आपको एक बात बताते चलें, करौली जो करौली जो माता हैं, जो करौली का जो मेला है वो करौली की देवी के नाम से लगता है। करौली की जो करौली देवी हैं वो यादवों की कुल देवी मानी जाती हैं। यादव जो वंश है उसकी कुल देवी मानी जाती हैं और ये भगवान कृष्ण की बहन भी मानी जाती हैं। आपको याद होगा कि जब कंस ने बेट जो आठवीं पुत्री थी उसको जो प, उसको जो पत्थर पर पटका और पत्थर पर पटकने के बाद वो लड़की जो उनके हाथ से छिटक कर आसमान में चली गई और उसने आकाशवाणी की कि हे कंस, तू मुझे क्या मारेगा, तुझे मारने वाला तो ब्रज में पैदा हो चुका है। तो ये वही करौली देवी हैं जिनके सम्मान में ये मेला आयोजित होता है और ये यादवों की कुल देवी हैं। ये स्त्री पुरुष दोनों, ये लांगुर जो लांगुरिया नृत्य है ये स्त्री और पुरुष दोनों द्वारा किया जाता है। अग्नि नृत्य दोस्तों ये अविस्मरणीय, अविश्वसनीय और रहस्यमयी नृत्य है। ये जसनाथ जो जसनाथ संप्रदाय है, जसनाथ सिद्धों द्वारा ये नृत्य किया जाता है और यह नृत्य जो है वह रात्रि जागरण के समय पर किया जाता है और ये धधकते हुए अंगारों के ऊपर, अंगारों के धधकते जो धधकते हुए अंगारे होते हैं उस पर किया जाता है और फने फने का उद्घोष करते हैं। जो जसनाथ सिद्ध जो नृत्य करते हैं वो फने फने का उद्घोष करते हुए ये नृत्य करते हैं और यह नृत्य पुरुषों द्वारा किया जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि धधकते हुए अंगारों पर किया जाने वाला नृत्य कौन सा है तो आप अग्नि नृत्य बता सकते हैं। या आपसे पूछा जाए धधक जसनाथ सिद्धों द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है तो अग्नि नृत्य किया जाता है। फने फने का उद्घोष उद्घोष किस नृत्य में होता है तो अग्नि नृत्य में होता है। फिर है बम नृत्य। बम नृत्य जो है यह भरतपुर और अलवर जिलों में होता है। बम नृत्य कहाँ पर होता है? भरतपुर और अलवर ज़िले में होता है। यह नृत्य होली के अवसर पर किया जाता है।
और बम रसिया का गीत, जो बम रसिया गीत है, वो इसी नृत्य के अवसर पर गाया जाता है। अगर क्वेश्चन है कि बम रसिया गीत किस नृत्य में गाया जाता है तो बम नृत्य में गाया जाता है। बम रसिया गीत कहाँ पर गाया जाता है तो भरतपुर अलवर क्षेत्र में गाया जाता है। बम नृत्य कहाँ पर होता है तो यह भरतपुर और अलवर में होता है और होली के अवसर पर होता है और इसमें बमरसिया गीत का गाया जाता है। दोस्तों, मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, आपसे निवेदन है चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरों को अवश्य भेजें। जय हिंद, वंदे मातरम।